हेलो आज मैं आप लोग के साथ एक सिंपल और हेल्दी रेसिपी परवल का भड़ता सेर करने जा रही हूं इसे आप जरूर ट्राइ करें विदाउट ओवायल विदाउट मसाला इसके लिए हम मैंने ये 100 ग्राम परवल लिये हैं इसको इस तरह से हम कट कर लेंगे और इसको प प्रेसर कूकर में थोड़ा सा पानी डालके इसको हम गल्ले तक पकाएंगे या मैं एक आसान आप्सन आपको बताती हूं जब आप डाल बना रहे होते हैं तो आप उसमें डाल दे और यह आराम से उसमें वह पक जाएगा अच्छी तरह से आप यूज कर सकते हैं अलग से इ जाएगे अच्छ कर लेंगे अच्छ लोग डाइवटीज पेसेंट होते हैं वह या जो बहुत सिंपल खाना खाते हैं तो वह इसे ट्राइग करें इस तरह से प्रोपरली सो मैंने मैश कर लिया हो इसमें हम जो समग्री डालेंगे जो इंग्रेडियंस वह है प्याज एक बा बारिक कटा हुआ एक मिर्ची हाफ नीबू नमक और मस्टर्ड वाइल है एक चमच अब हम इसे मिला लेते हैं सभी को डालके लेकिए वन फूर्थ मैंने नमक लिया है प्याज कि यह मस्टर्ड वाइल कि नीबू पारस एक से दो चमच होगा यह और इन सभी को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे और यह खाने के लिए रेडी हो गया बहुत ही जल्दी बनती है और बहुत ही हेल्दी है तो आप इसे जरूर ट्राइब करें और मुझे बताएं कैसी बनी है अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें करें